अस्सलामुअलैकुम, welcome to my kitchen. आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से chicken tikka masala, जो रोटी, naan, पराठा या तो राइस के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम बोनलेस chicken ले ली है और इसके इस तरीके से मीडियम पीस कर लिए हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे
और साथ ही में हम कुछ ड्राई मसाले डालेंगे, जिसमें टेस्ट के मुताबिक नमक, आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भून के कुटा हुआ ज़ीरा और दो चम्मच जितना हम chicken tikka masala लेंगे। अगर आपके पास chicken tikka masala ना हो तो आप एवरेस्ट का या तो फिर कोई भी ब्रांड का Chicken Masala भी ले सकते हैं। तो ये सारे मसाले हम chicken में डाल देंगे और साथ ही में हम 50 ग्राम जितना दही डालेंगे और दही हमारा बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए। तो बस इतने ही मसाले डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिलाते हुए हम इसे मिक्स करेंगे ताकि सारे chicken के पीस के ऊपर मसाले हमारे अच्छे से लग जाए। अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद हम इसे कवर करके दो घंटे के लिए रहने देंगे ताकि सारे मसालों का टेस्ट chicken में अच्छे से चढ़ जाए। दो घंटे के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। इस तरीके से सारे मसालों में chicken को मैरिनेशन करके हम chicken को इस्तेमाल करते हैं, तब chicken हमारा बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनता है। तो अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे और सारे chicken के पीस एक एक करके इस तरीके से इसमें रख देंगे।
अगर आपको इसे थोड़ा जल्दी बनाना हो तो मैरिनेशन की हुई chicken को आप दो घंटे की जगह पे आधा घंटा भी रख सकते हैं।
तो देखिए इस तरीके से सारे chicken के पीस मैंने रख दिए हैं। अब इसे कवर करके हम मीडियम फ्लेम पे होने देंगे। आठ से दस मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए नीचे से हमारे chicken का बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। तो हम सारे पीस को इस तरीके से घुमा देंगे और दूसरी साइड से भी हम chicken को पका लेंगे। तो इस तरीके से chicken के पीस को हम फ्राई करते हैं तो अंदर से भी हमारी chicken अच्छे से पक जाती है और ऊपर का लेयर भी क्रिस्पी होता है। तो सारे chicken के पीस को मैंने घुमा लिया है और फिर से हम इसे कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए होने देंगे और फिर हम इसे चेक करेंगे। तो देखिए दूसरी तरफ से भी हमारा chicken बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो गया है और chicken भी हमारा पूरी तरह से कुक हो गया है। तो ये सारे chicken के पीस को अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और आगे अब हम इसका मसाला बनाएंगे। तो देखिए सारे chicken के पीस मैंने निकाल लिए हैं। अब वही कढ़ाई में हम फिर से थोड़ा सा तेल ले लेंगे और फिर हम तीन मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट के इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हाई ही रखना है और प्याज को हमें गोल्डन कर लेना है। तो देखिए हमारी प्याज फ्राई होके गोल्डन हो गई है। अब हम इसमें एक बड़े से टमाटर को इस तरीके से बारीक काट के डाल देंगे।
एक बार इसे हिला लेंगे ताकि प्याज हमारी जल ना जाए। और फिर साथ में ही हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डाल देंगे।
अच्छे से हिलाते हुए हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे ताकि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाए। टमाटर हमारे अच्छे से गल जाए, उसके बाद हम इसमें ड्राई मसाले डालेंगे। इसमें हम टेस्ट के मुताबिक नमक डालेंगे। याद रखें कि मैरिनेशन में भी हमने नमक पहले डाला हुआ था, तो इसलिए Gravy का हिस्से का ही हम इसमें नमक डालेंगे। साथ में आधी चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया जीरा पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच Chicken Masala हम इसमें डालेंगे। थोड़ा सा ही हम इसमें पानी डालेंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। और अच्छे से हिलाते हुए ये मसालों को भी हम पका लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। तो ये मसाले थोड़े ड्राई हो जाए वहाँ तक हम इसे पका लेंगे। तो देखिए दो मिनट तक मैंने इसे अच्छे से होने दिया था और ये थोड़ा सा ड्राई भी हो गया है। तो अब हम इसमें एक कप जितना दही डालेंगे। और याद रखें कि दही हमारा बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए, नहीं तो Gravy आपकी खट्टी हो जाएगी। अब गैस की फ्लेम को हमें हाई कर लेना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे Gravy में बहुत ही अच्छी थिकनेस आ जाएगी और Gravy का बहुत ही अच्छा रिच टेस्ट आएगा। तो इसे भी हम हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए होने देंगे। और फिर इस तरीके से तेल ऊपर आ जाए, उसके बाद हम chicken के पीस सारे इसमें डाल देंगे। तो इस तरीके से जब भी हम chicken के पीस को सेलो फ्राई करके Gravy में डालते हैं तो आपकी chicken की कोई भी डिश का टेस्ट रेस्टोरेंट के जैसा आता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। Chicken के पीस तो हमारे पूरी तरह से पक गए हैं, तो Gravy के साथ हम इसे अच्छे से मिलाएंगे और फिर हम इसमें थोड़ा सा ही पानी डालेंगे ताकि हमारे Gravy के और Tikka के मसाले एक दूसरे के साथ मिक्स होके बहुत ही अच्छा टेस्ट आए। और पानी डाले बाद गैस की फ्लेम को हमें हाई ही रखना है और हाई फ्लेम पे ही हम इसे सिर्फ दो मिनट के लिए पका लेंगे। और दो मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे तो देखिए बहुत ही अच्छी हमारी Gravy यहाँ पे रेडी हो गई है और ऊपर तेल भी अच्छे से आ गया है। और Gravy का टेक्सचर आप आपके हिसाब से थोड़ा गाढ़ा भी कर सकते हैं, पर ऐसी Gravy रोटी, naan, पराठा या तो राइस के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए लास्ट में हम बहुत सारा कटा हुआ हरा धनिया इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करके गर्मा-गर्म इसे हम सर्व करेंगे। तो यहाँ पे बहुत ही आसानी से हमारा chicken tikka masala बनके रेडी हो गया है। तो आप भी ये आसान तरीके से एक बार chicken tikka masala ज़रूर से बनाइएगा, क्योंकि ऐसा chicken tikka masala सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए अब हम इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो मेरी चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी ही आसान आसान रेसिपी आपको मेरी चैनल पे मिलती रहेगी। तो चलिए मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, हैप्पी कुकिंग।